लास्ट दस सालों में काफ़ी सारी रियल एस्टेट कंपनीज बंद हो गई। कुछ फाइनेंशियल फ्रॉड में फंसी तो कुछ लीगल केसेस में। बहुत बड़े प्रोजेक्ट्स ऐसे बुरी तरह फंसे कि वो कभी कंप्लीट ही नहीं हो पाए और हज़ारों होम बायर्स को उनका घर कभी मिल ही नहीं पाया। इंटरेस्टिंगली जब ये प्रोजेक्ट बनना शुरू हुए थे तब हर कोई बोल रहा था कि ये बहुत ही बढ़िया प्रोजेक्ट है, क्या बढ़िया प्राइस है, ऐसे ऑफर ऐसे डिस्काउंट दोबारा नहीं मिलेंगे। चाहे वो न्यूज़ हो, मीडिया, सोशल मीडिया या शहर का हर एक ब्रोकर, हर कोई बोल रहा था कि ये प्रोजेक्ट बहुत ही अच्छा है। कुछ लोगों ने जब बोलने की कोशिश की कि ये प्रोजेक्ट अनसेफ है, रिस्की है, तो उनकी बात किसी ने सुनी नहीं। आपको पता है कि एक प्रॉपर्टी खरीदने में और एक अच्छी प्रॉपर्टी खरीदने में किस चीज़ का अंतर है? एक अच्छे real estate broker का। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा four types of real estate brokers and कौन सी प्रॉपर्टी कौन से ब्रोकर से खरीदने में आपका फ़ायदा हो सकता है। आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप जब भी अपनी हाउस सर्च शुरू करोगे आप मल्टीपल ब्रोकर के साथ बात करोगे, तो आपके लिए ये जानना ज़रूरी है कि ये ब्रोकर किस टाइप का है और वो किस टाइप से आपको हेल्प कर सकता है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले अंडरराइटर्स। ये बहुत ही बड़ी रियल एस्टेट ब्रोकिंग फर्म्स हैं जिनको इंस्टीट्यूशनल पार्टनर्स या इंस्टीट्यूशनल channel partners भी बोला जाता है। अब अंडरराइटर्स का डेवलपर के साथ में कमिटमेंट होता है कि वो 50% से 70% of the project X number of days में बेच देंगे। अब इतनी बड़ी कमिटमेंट के लिए डेवलपर भी underwriter को बेस्ट लैंडिंग रेट देता है और वो नॉर्मल कमीशन जो एक ब्रोकर को देगा उससे ज़्यादा कमीशन ऑफर करता है। तो बेसिकली अगर किसी प्रोजेक्ट में underwriter है तो आपको underwriter से ही डील करना चाहिए क्योंकि वो ही आपको प्रॉपर्टी का बेस्ट रेट दे सकता है। लेकिन यहाँ पे आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि underwriter का ऑब्जेक्टिव है मैक्सिमम घर बेचना, तो आप उससे एक ऑनेस्ट एडवाइस या फिर एक ग्रेट कस्टमर सर्विस की एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते। नेक्स्ट है रनर्स, जिनको हम प्रॉपर्टी डीलर्स भी बोलते हैं। अब यूजुअली इनका एक छोटा सा सेटअप होता है जहाँ पे वो अकेले या फिर दो पांच लोगों की एक छोटी सी टीम के साथ ऑपरेट करते हैं। आप जब इनको अपनी रिक्वायरमेंट बताते हो तो ये आपके सामने मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ के ऑप्शन रख देते हैं और भाग भाग के आपको सारी प्रॉपर्टीज़ दिखाते हैं। अगर आपको कुछ पसंद नहीं आया तो ये आपके लिए एडिशनल इन्वेंट्री भी ढूंढ के लेके आते हैं। इनको एक लोकेलिटी के बारे में, एक प्रोजेक्ट या फिर एक प्रॉपर्टी के बारे में तो पूरी इन्फॉर्मेशन होती है, लेकिन एक प्रोजेक्ट को इवैल्यूएट कैसे करते हैं, एक प्रोजेक्ट अच्छा है या बुरा, एक डेवलपर सही है या गलत, इसके बारे में उनको कम नॉलेज होती है। तो इसीलिए ये आपको एडवाइस नहीं करते, ये आपको इंसिस्ट नहीं करते कि आप यही प्रॉपर्टी ले लो। ये आपको बैक टू बैक इन्वेंट्रीज दिखाते रहेंगे। जहाँ पे आपने बोल दिया कि मुझे एक प्रॉपर्टी पसंद आ गई, वहाँ पे ये आपको ओनर के साथ में या builder के साथ मिला के डील क्लोज कर लेंगे। अब हर property dealer की भी अपनी स्पेशलिटी होती है, बट यूजुअली ये सब एक लिमिटेड लोकेशन, एक पर्टिकुलर लोकेलिटी में ही काम करते हैं। अब उसमें या तो ये न्यू प्रॉपर्टी में डील करते हैं, या तो रीसेल में, या तो अंडर कंस्ट्रक्शन में, या तो रेडी में, या तो फिर से भी एक पर्टिकुलर टाइप की प्रॉपर्टी में डील करेंगे। मतलब या तो एक पर्टिकुलर बिल्डिंग में ही डील करेंगे, या फिर अफोर्डेबल हाउसिंग में, या फिर प्रीमियम हाउसिंग में, या फिर सिर्फ builder फ्लोर में। तो अपने एक नीश में ही काम करते हैं।
लेकिन एक property dealer का अप्रोच ट्रांजैक्शनल इन नेचर होता है, इसलिए वो लार्जर लेवल प्रोसेस के अंदर आपकी कोई ज़्यादा हेल्प नहीं कर सकते। मतलब निगोसिएशन के अंदर या फिर builder से डिस्काउंट करवाने में या फिर पोस्ट सेल सर्विसेज में अगर फ्यूचर में डेवलपर के साथ कोई भी इशू आ गया तो आपको खुद ही टैकल करना पड़ेगा। एक property dealer से आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते। लेकिन क्योंकि उनका ऑब्जेक्टिव भी होता है एक ट्रांजैक्शन को पूरा कंप्लीट करना, इसलिए वो कभी-कभी अपनी कमीशन में से कुछ आपको डिस्काउंट भी दे देते हैं या फिर थोड़ा सा पास बैक भी ऑफर कर देंगे। नेक्स्ट है दी हंटर्स, जिनको हम channel partners भी बोलते हैं। इनका पूरा फोकस होता है on lead generation through marketing activities such as S M S, WhatsApp, telecalling, Facebook, Instagram, Google ads. आप गूगल पे किसी भी प्रोजेक्ट का नाम टाइप कर लो, आपको 10 वेबसाइट दिखाई देंगी जिसमें सिर्फ एक builder की है, बाकी 9 broker की है। इनमें से मैक्सिमम वेबसाइट्स का लुक एंड फील ऐसा होगा कि आपको लगेगा कि ये डेवलपर की वेबसाइट है। जब आप इनको अप्रोच करोगे, इनसे बात करोगे, तो ये आपसे ऐसे बात करेंगे कि ये डेवलपर की टीम से डायरेक्टली बात कर रहे हैं और सिर्फ पुश करने पे ये बताएंगे कि ये एक्चुअली में एक channel partner है। इनका पूरा अप्रोच ट्रांजैक्शनल इन नेचर होता है। ये सिर्फ आपसे एक ही प्रोजेक्ट के बारे में बात करेंगे और पूरा फोकस होगा कि आपकी साइट विजिट कैसे कंफर्म की जाए। ये maximum new booking under construction projects में काम करते हैं और इनका पूरे प्रोसेस के अंदर, मतलब निगोसिएशन या फिर builder से डिस्काउंट कराने में या पोस्ट सेल सर्विसेज के अंदर, पूरे प्रोसेस के अंदर इनका रोल बहुत ही कम होता है। तो बेसिकली अगर builder के साथ कोई इशू हो गया फ्यूचर में तो आप इनसे बहुत ज़्यादा सपोर्ट की एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते। नेक्स्ट है दी गुरुज, जिनको हम real estate consultant भी बोलते हैं। ये वो एक्सपर्ट है जिनको real estate मार्केट का पूरा इन एंड आउट बहुत ही अच्छे से पता है। इनको ये पता है कि एक प्रोजेक्ट को इवैल्यूएट कैसे करते हैं, कौन सी property अच्छी है, कौन सा builder ख़राब है, मार्केट का सेंटिमेंट क्या बोल रहा है, प्राइस का ट्रेंड किस तरफ जा रहा है। बेसिकली ये आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको एडवाइस करते हैं और आपके लिए एक सही property ढूंढ के निकालते हैं। ये अपने कमीशन में से आपको एक रुपये का भी पास बैक ऑफर नहीं करेंगे, लेकिन पूरा सर्विस सपोर्ट करेंगे, from identifying the right property to negotiating the deal to getting the discount from the builder, पूरा पेपर वर्क चेक करना, पूरी पोस्ट सेल सर्विसेज। फ्यूचर में अगर builder के साथ आपको कोई इशू हो गया तो ये आपके साथ खड़े रहेंगे और builder के साथ लड़ेंगे। ऐसे कंसल्टेंट्स को आइडेंटिफाई करना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि पहली चीज़ ये मार्केट में बहुत ही कम है, दूसरा ये बहुत ज़्यादा मार्केटिंग नहीं करते और अपने सेट ऑफ रेफरेंस क्लाइंट के साथ ही काम करते हैं। तीसरा, ऐसे कंसल्टेंट्स यूजुअली प्रीमियम प्रॉपर्टीज़ या लग्जरी प्रॉपर्टीज़ में ही डील करते हैं, मतलब बेसिकली थोड़ी महंगी प्रॉपर्टीज़। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी property किस टाइप के broker से लेना बेस्ट है। तो सबसे पहले अंडरराइटर्स। अब अंडरराइटर्स का सोल ऑब्जेक्टिव है उस प्रोजेक्ट के मैक्सिमम यूनिट सेल करना, क्योंकि उसके लिए उनको बेस्ट लैंडिंग रेट मिला है प्लस हायर कमीशंस मिले हैं।
अब एक अच्छा ब्रांडेड डेवलपर यूजुअली underwriter के साथ टाई अप नहीं करता, क्योंकि उसे अपने प्रोडक्ट के ऊपर, अपनी सेल्स टीम के ऊपर कॉन्फिडेंस है और वो अपने प्रॉफिट मार्जिन कम नहीं करना चाहता by giving additional discount and commissions. तो कौन से डेवलपर्स underwriter के टाई अप करते हैं? सबसे पहले वो जिनके पास हाई क्वालिटी सेल्स टीम नहीं है। दूसरे वो जिनको अपने प्रोडक्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं है और उनको लगता है कि उनका प्रोडक्ट सिर्फ एग्रेसिव मार्केटिंग के थ्रू ही बिक सकता है। और तीसरे वो जिनके पास कैश क्रंच है और उनको क्विक सेल्स चाहिए अपना रेवेन्यू करने के लिए। अब ऐसे केस में एडवाइसेबल है कि आप underwriter से प्रॉपर्टी तभी खरीदो जब आपकी सेल्फ रिसर्च बहुत स्ट्रांग है और आपको अपने डिसीजन के ऊपर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है, या फिर तभी जब प्रॉपर्टी काफ़ी बन चुकी है और नियर पोजीशन है, क्योंकि अगर वो एक फ्रेश लॉन्च है, न्यू लॉन्च है, तो फिर आपका रिस्क बहुत ज़्यादा है कि फ्यूचर में अगर डेवलपर ने डिफ़ॉल्ट कर दिया तो आपको कोई सर्विस सपोर्ट नहीं मिल पाएगा। नेक्स्ट है प्रॉपर्टी डीलर्स। ये बेस्ट है इन केस अगर आप builder फ्लोर खरीद रहे हो या फिर आप कोई रीसेल का घर खरीद रहे हो और आप डिसाइड कर चुके हो कि मेरे को इसी पर्टिकुलर लोकेलिटी में घर चाहिए या फिर मुझे इसी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के अंदर घर चाहिए, तो एक property dealer आपको मैक्सिमम इन्वेंट्री निकाल के दे सकता है, आपको मैक्सिमम ऑप्शंस दिखा सकता है। न्यू बुकिंग के केस में ये वहाँ पे यूजफुल है जहाँ पे आपको लगता है कि आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने हैं, आपको डिसीजन मेकिंग में थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन आपको एक डेली इंटरफेरेंस नहीं चाहिए, एक धमकी नहीं चाहिए कि अगर आपने आज ये प्रोजेक्ट नहीं खरीदा तो कल इसका प्राइस बढ़ जाएगा। तो ऐसे केस में property dealer बहुत ही यूजफुल होते हैं क्योंकि वो आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखाते हैं, पेशेंटली हर एक प्रोजेक्ट पे लेके जाते हैं। लेकिन एक रिकमेंडेशन कि आप उनसे सच बताइए कि आपको डिसीजन मेकिंग में थोड़ा टाइम लगेगा, आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने हैं, तभी वो आपके लिए सारी रिसर्च कर पाएंगे, आपके लिए ऑप्शंस निकाल पाएंगे। नेक्स्ट है channel partners. अब यूजुअली channel partners के पास में मल्टीपल लोकेशन की नॉलेज भी कम होती है और डिफरेंट प्रोजेक्ट्स की इंफॉर्मेशन भी लिमिटेड होती है। वो यूजुअली आपको एक या दो प्रोजेक्ट ही पिच करते हैं और उनका फोकस आपसे मिलना या आपकी रिक्वायरमेंट समझना नहीं होता, रादर आपकी साइट विजिट कराना होता है। अब channel partner तभी यूजफुल है जब वो आपको कोई चीज़ एडिशनल ऑफर कर रहा है in terms of price, discount या फिर कोई सर्विस। अदरवाइज वो सेम प्रोजेक्ट आप किसी property dealer के साथ भी देख सकते हो या फिर आप direct भी जा सकते हो। फाइनली कंसल्टेंट्स, जैसे मैंने पहले कहा, ये वो एक्सपर्ट है जिसको मार्केट के बारे में, मल्टीपल लोकेशन, मल्टीपल प्रोजेक्ट्स के बारे में काफ़ी ज़्यादा नॉलेज है और ये आपके रिक्वायरमेंट के बेसिस पे आपको गाइड करते हैं, एडवाइस करते हैं और पूरे प्रोसेस में हैंड होल्ड करते हैं, लेकिन अपने कमीशन में कोई डिस्काउंट नहीं करते। बट इंडिया में बहुत सारे लोग ये कमीशन के कुछ लाख रुपए बचाने के लिए रैंडम brokers के साथ में प्रोजेक्ट देखना शुरू करते हैं और अपने करोड़ों के घर का डिसीजन रिस्क पर डाल देते हैं। तो अगर आपके पास मल्टीपल लोकेशन के बीच में कोई कंफ्यूजन है, अगर आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स के बीच में कंफ्यूज हो और अगर आपके पास टाइम कम है to see the project and evaluate the project, then ideally आपको एक consultant के साथ काम करना चाहिए जो आपको ये सारी चीज़ों पे इंफॉर्मेशन ला के दे और आपके डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में आपको गाइड करे।
अगर आप ये जानना चाहते हो कि कैसे आप एक ब्रोकर से बात करके ये आइडेंटिफाई कर सकते हो कि वो किस कैटेगरी में आएगा, तो आप कमेंट्स में प्लीज़ मेंशन कीजिए, मैं इस पर एक वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। आई होप आपको आज का वीडियो इंटरेस्टिंग लगा होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स, फैमिली और कलीग से शेयर कीजिए। और अगर आप एक स्मार्ट होम बायर बनना चाहते हो then please subscribe to this channel, क्योंकि मैं इसी तरीके से इंडियन real estate पे वीडियो बनाता रहूँगा। That's all for today. Signing off, I am Rohan Bhardwaj. Take care, have fun.